हे गाइस, मैं शुभम आप सभी लोगों का अपने चैनल HiFiEducator में स्वागत करता हूं। तो लेकर आ गए हैं एग्रीकल्चर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे एक चीज़ कहेंगे कि ये जो आप देख रहे हैं पीले कलर का, इसे कहते हैं बेल आइकन। अगर आपने प्रेस करके ओके नहीं किया है वहाँ पे तो आप उसे ओके कर लीजिए, क्योंकि हमारे जो सब्सक्राइबर है 345 सब्सक्राइबर जिन्होंने अभी तक बेल आइकन को प्रेस ही नहीं किया, प्रेस कर लेंगे तो उसके चारों तरफ ऐसे ऐसे हो जाएगा। तो प्लीज़ प्रेस कर लीजिए, अगर नहीं प्रेस किए हैं चेक कर लीजिए। चेक कर लेंगे तो आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, जो कि नौ सौ निन्यानवे रुपये का कोर्स है। मैं पहले ही बोला हूँ कि ये एक महीने कोर्स चलेगा, तो अगर आप नहीं किए हैं प्रेस तो कर लीजिए, और सबसे पहले सब्सक्राइब तो ज़रूर करिए अगर चैनल पे नए हैं। तो चलिए गाइस, ज़्यादा बातें न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। सो गाइस, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि जीवाणु कॉलोनी को कहते हैं, मतलब जीवाणु का जो कॉलोनी होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं कवक जाल। क्या कहते हैं? कवक जाल कहते हैं। वही नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि विशिष्ट ऊष्मा उच्चतर होता है, मतलब अधिकतर कहाँ कब होता है? तो ह्यूमस में उच्चतर होता है विशिष्ट ऊष्मा। सो गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पीले रंग के फल और सब्जियों में प्रचुर मात्रा में होता है तो कौन सा विटामिन होता है? तो वो विटामिन कौन सा होता है? विटामिन ए होता है। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि फैलेरिस माइनर एक मुख्य खरपतवार है, तो ये किसका होता है? तो ये होता है गेहूं का, जो कि फैलेरिस माइनर एक मुख्य खरपतवार होता है किसका? गेहूं का। सो गाइस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पर्णीय छिड़काव हेतु उपयुक्त उर्वरक होगा। तो पर्णीय छिड़काव के लिए उपयुक्त जो उर्वरक होता है वो होता है यूरिया। चलिए गाइस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि सी फोर प्लांट्स होता है, तो सी फोर प्लांट्स कौन होता है? मक्का होता है, जो कि सी फोर प्लांट्स होता है। ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि समन्वित नियंत्रण प्रणाली, मतलब कहा जाता है I P M, इसे ध्यान दीजिएगा, I P M इसे कहा जाता है, हिंदी में समन्वित नियंत्रण प्रणाली भी कहा जाता है। तो पूछ रहा है कि समन्वित नियंत्रण प्रणाली में कीट विष के प्रयोग का आधार होगा, तो कीट विष के प्रयोग का जो आधार होगा वो न्यूनतम आर्थिक स्तर होगा, न्यूनतम आर्थिक स्तर होगा।
चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि मक्के के पौधे में, मक्के के पौधे में पहले क्या निकलता है? तो मक्के के पौधे में जो पहले निकलता है वो होता है नर मांजक निकलता है। क्या निकलता है? नर मांजक सबसे पहले निकलता है। सो गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है, सो गाइस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि प्रजनक बीज की संतति कहलाती है। तो प्रजनक बीज की जो संतति कहलाती है वो कहलाती है आधार बीज। क्या कहलाती है? आधार बीज कहलाती है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि ये पेपर में पूछा जाता है कि सस्य विज्ञान के जनक हैं। तो सस्य विज्ञान के जनक जो है वो है पीटर डेक्रे सेंजी, पीटर डेक्रे सेंजी है। सो गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है और हर बार पूछा गया है। तो पूछा जाता है कि फसल सुरक्षा के लिए समन्वित कीट प्रबंध मतलब आईपीएम, हमने पीछे भी बताया है, का शुभारंभ किस पंचवर्षीय योजना में किया गया था? तो सातवीं पंचवर्षीय योजना में किया गया था। कि कौन सी योजना में? सातवीं पंचवर्षीय योजना में। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि बीज अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ था? तो बीज अधिनियम जो पारित हुआ था वो उन्नीस सौ छियासठ में पारित हुआ था। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बाल रहित रोग, बाल रहित रोग साधारणतया किस फसल में होता है? तो बाजरा में होता है। किस में होता है? बाजरा में ये रोग बहुत ही ज़्यादा होता है। सो गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि वह फसल जो कैमल फसल के रूप में जानी जाती है वह है, तो वह है ज्वार। सो गाइस आज का वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट्स करके हमें प्रोत्साहन दीजिए। चलिए गाइस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि मूंगफली में तेल और प्रोटीन की मात्रा होती है। तो मूंगफली में जो तेल होती है वो होती है 45% और प्रोटीन जो होता है वो होता है 26%। चलिए गाइस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि संकर धान की खेती किस देश में प्रचलित है? तो संकर धान की खेती आप जानते हैं कि चीन में सबसे ज़्यादा प्रचलित है क्योंकि वहाँ पे हाइब्रिड सीड्स का यूज बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। सो गाइस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि कपास जिस कुल का पौधा होता है वह है, तो वह है मालवेसी कुल का पौधा है। सो गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि श्यामली किस्म किसका है? तो श्यामली जो किस्म है वो कपास का है। किसका है? कपास का। सो गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है कि पौधे के लिए अनावश्यक किंतु लाभकारी तत्व है, तो वो है वेनेडियम। वो कौन सा है? Vanadium and sodium.
चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि एफिड एवं सफ़ेद मक्खी का प्रभावी नियंत्रण होता है, तो उसका प्रभावी जब भी नियंत्रण करेंगे वो करेंगे देही कीटनाशक द्वारा। तो ध्यान दीजिएगा, इसका प्रयोग करके हम उसे मार सकते हैं। चलिए गाइस नेक्स्ट में पूछा जाता है कि आलू है, तो आलू एक क्या है? रूपांतरित तना है। क्या है? रूपांतरित तना है। सो गाइस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि आलू में ब्लैक हार्ट का कारण है, ये रोग लगता है किसके कारण? ये रोग लगता है इसलिए कि ऑक्सीजन की जब कमी हो जाती है तो आलू में ये रोग लग जाता है। सो गाइस नेक्स्ट में चलते हैं कि आम और अमरूद की रोपाई का समय कब है? तो वो है जून और जुलाई। सो गाइस नेक्स्ट में पूछा जाता है कि खाने योग्य केला है, तो खाने योग्य जो केला है वो त्रिगुणित होता है। चलिए गाइस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि अंगूर की छटाई का उपयुक्त समय है, तो अंगूर की जो छटाई का उपयुक्त समय है वो है जनवरी। सो गाइस आज हमने आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए, तो आपसे बस इतना ही निवेदन है, आपको कोई भी पैसे हमें नहीं देने हैं क्योंकि ये मैं फ्री में प्रोवाइड करा रहा हूँ। आपसे सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि अगर आप बेल आइकन को प्रेस नहीं किए हैं तो इसे चेक कर लीजिए, अभी अभी जस्ट चेक कर लीजिए और आल नोटिफिकेशन कर दीजिए, जिससे आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। और साथ में प्लीज़ गाइस अगर वीडियो पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपसे यही कहूँगा कि कल की वीडियो बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड है और बहुत ही ज़्यादा एग्रीकल्चर के क्वेश्चन है, जिसमें 100 से अधिक ज़्यादा क्वेश्चन एग्रीकल्चर के कराए जाएंगे। तो चलिए गाइस फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और प्लीज़ लाइक, कमेंट और बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा।